नमस्कार दोस्तों मैं करुणा अपने चैनल मा की रसोई वित करुणा में आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की मेरी रेसेपी देखकर आप समझी गए होंगे आज हम बनाएंगे नारियल के लड्डू इन लड्डू को हम एकदम ही नए तरीके से बनाएंगे इसके लिए आप मेरी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ बेल आइकोन दबाना न भूलें तो चलिए बनाना शुरू करते हैं नारियल के लड्डू नारियल के लड्डू बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम नारियल पाउडर लिया है और 250 ग्रामी हमारा कंडेंस मिल्क है, दो बड़े चम्मज, शुद्ध घी, ड्राइफूर्स में चिरॉंजी ली है आप अपने अनुसाद ड्राइफूर्स ले सकते हैं और जाइफल लाइची का पाउडर चलिए बनाना शुरू करते हैं लड्डू बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है, अब हम इसमें ये दो चम्मज घी डालेंगे चलिए हमारा घी गर्म हो चुका है, अब हम इसमें जाइफल लाइची का पाउडर डाल देंगे और इसे थोड़ा सा भुन लेंगे, इससे लड्डू में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और अब हम ढालेंगे इसमें ये नारियल पाउडर अब हम इसे धीरे धीरे रोस्ट करेंगे, इसे हमें ड्राइ रोस्ट ही करना है, गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे चार से पांच मिट हो चुके हैं, ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है, और हलकी सी इसमें से खुश्बू भी आने लगी है, बस हमें इसको कलर चेंज नहीं करना है, इतना ही हमें इसे सेखना है अब हम इसमें ये चिरोंजी डाल देंगे, आप अपने लुसार कोई भी ड्राइ फूर्ट डाल सकते हैं, और हम इसमें डालेंगे ये कंडेंस मिल्क, आज हम इसको चाशनी से या शक्कर से मीठा नहीं करेंगे, सिर्फ कंडेंस मिल्क से ही इसको लड्डूों को बनाएंग 2-3 मिनिटे के लिए हम इसको इसÑ के साथ अच्छे से मिस्क्राइगे, लड्डू का मिशन अच्छे से मिक्स हो चुका है और हम गैस की फ्लेम को बिलकुल लो ही रखेंगे, 2-3 मिन बस चलाना है हमें से लड़ूं का मिश्रन तयार हो चुका है गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अब हम इसको 10 मिट के लिए ठंडा होने रखेंगे अब मैंने इसे एक बटन में निकाल लिया है चलिए हमारे मिश्रन को 10 मिट हो चुके यह ठंडा हो चुका है अब हम इसके लड़ू बना लेते हैं आप इसके लड़ू बड़े छोटे अपने अनुसार बना सकते हैं चलिए इसी प्रकार इसको हम गोल कर लेंगे यह इच्छे से गोल हो चुका है और अब हम इसको इस नारियल पाउडर में लगा देंगे उपर से जो देखने में बहुत ही सुन्दर लगते हैं हमारे लड़ू और इसी प्रकार हम सभी लड़ू को तयार कर लेंगे लीजिए इसी प्रकार हमने सभी लड़ू बना लिए हैं इसे भी हम इस नारियल पाउडर में अच्छे से लगा लेंगे और देखिए इसी प्रकार हमारे सभी लड़ू बनकर तयार हो चुके हैं ये लीजिए बनकर तयार हैं हमारे नारियल के लड़ू और लग रहे हैं बलकुल बजार जैसे और ये लड़ू बहुत ही आसानी से बनकर तयार हो जाते हैं आपका जब भी मीठा खाने का मन करें तो आप इसे तुरंट बना सकते हैं आप भी मेरी इस रेसिपी को ड्राई कीजिए और मुझे कमेंट स्वाक्स में लिखके बताईए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी चलिए इसी के साथ आप से फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए बाई बाई